स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल vidhya mantra पर। दोस्तों, हम सभी जानते हैं सक्षमता पास शिक्षक जो हैं अपनी Counseling और पोस्टिंग के लिए काफ़ी परेशान हैं। हो भी क्यों ना, क्योंकि लगभग तीन महीने से अधिक समय बीत चुका है, लेकिन अब तक विभाग की तरफ से कोई इस पर निर्णय नहीं लिया गया है, यहाँ तक कि शेड्यूल भी जारी नहीं किया गया, जिसको लेकर आए दिन शिक्षक हमारे साथी हैं वो अपना अपनी आवाज़ सोशल मीडिया के माध्यम से सरकार तक पहुँचाते हैं। आपने देखा होगा कल भी ट्विटर कैंपेन चला जो कि हमारे इंडिया में ट्रेंड किया, ताकि समय समय पर सरकार तक अपनी आवाज़ें पहुंचाई जा सके। लेकिन बावजूद इसके अभी तक शेड्यूल नहीं निकाला जा रहा है, क्योंकि जिससे कि सभी शिक्षकों को लॉस होने की संभावना है एक इंक्रीमेंट का। तो कहीं ना कहीं इन सब बात को लेकर शिक्षक अभी परेशान है और बहुत शिक्षक अब चाहते हैं, क्योंकि अब जो है हमारे एसीएस जो कि पाठक सर थे वो अब उनका ट्रांसफ़र हो चुका है भूमि सुधार राजस्व विभाग में, तो उनकी जगह जो है अब ऐसी दायित्व को अतिरिक्त प्रभार दिया गया शिक्षा विभाग का। तो पाठक जी के जाने से कहीं ना कहीं एक बात तो स्पष्ट होती है कि जो शिक्षा विभाग जो पहले तीव्र गति से काम होता था उस पर कहीं ना कहीं ब्रेक लगा है, क्योंकि आ, किसी भी व्यक्ति में कुछ अच्छाइयाँ होती हैं, कुछ कमियाँ भी होती हैं। अगर हम कुछ कमियों को छोड़ दें तो ज़्यादातर उनके अंदर था कि उनका जो काम करने का तरीका था बहुत सख्त मिजाज का था। वो जो काम सोच लेते थे उसको तुरंत करने के लिए तैयार हो जाते थे, बशर्ते वो किसी के भी इसमें नहीं सुनते थे, चाहे यहाँ तक कि मुख्यमंत्री भी क्यों ना हो। इन कुछ कामों को लेकर वो बेहद उनकी जो है आलोचना हुई, जिसमें सबसे पहले गर्मी छुट्टी रद्द कर दी गई, शिक्षकों का टाइम बढ़ा दिया गया, बच्चों को गर्मी छुट्टी में भी छुट्टी नहीं दी गई है। साथ साथ यहाँ पे और भी कई सारी चीज़ें ऐसी थी जिसको लेकर शिक्षक काफ़ी परेशान होने लगे। शिक्षकों ने उनसे मांगा कि हमको ऐच्छिक ट्रांसफ़र दीजिए, उन्होंने इस बात को भी नहीं माना। शिक्षक ने कहा कि सक्षमता एग्ज़ाम जो हो सभी ऑफलाइन हो, तो उन्होंने इस बात को भी नहीं माना। उन्हें बहुत सारे सुधार की गुंजाइश की सक्षमता पैटर्न में, उनके नियमावली में एक बात भी नहीं मानी गई। तो कहीं ना कहीं शिक्षक जो है इस चीज़ को लेकर काफ़ी आक्रोशित थे और उन्होंने सभी संगठन को बैन कर दिया था, जिसको लेकर भी संघ काफ़ी नाराज़ थे, क्योंकि लोकतंत्र में संघ का रहना जरूरी है, क्योंकि संघ जो है बनाने का अधिकार में संविधान देता है और अपनी आवाज़ को बुलंद करने, अपने ऊपर हो रहे अत्याचार शोषण के खिलाफ लड़ने का हमें अवसर भी, मौका भी संविधान देता है, जिसको लेकर उन्होंने भी इस सब चीज़ को बिल्कुल अपने आधे से दबाने का प्रयास किया। लेकिन जो है अंततः सत्य की जीत हुई और उनका तबादला हो गया अन्य विभाग में, और कहीं ना कहीं उनकी शिक्षा में कई अच्छे कामों की तारीफ़ की जाएगी और शायद वो इस बात को हमेशा इस बात का ध्यान रखा जाएगा कि कुछ काम जो उनके शासन में हुए बहुत अच्छे हुए, जैसे कि B P S C T R E one T R two बहुत तीव्र गति से बहाली हुई, उनका पेमेंट शुरू हुआ, यहाँ तक सक्षमता एग्ज़ाम जल्दी कंडक्ट किया गया, रिजल्ट भी दिया गया, और उनके अचानक ई एल पे जाने से जो है यहाँ पे आप देखेंगे सक्षमता पोस्टिंग का मामला लटक गया। खैर ये सब बात हमारी जो हो चुकी है पुरानी, हम आगे देखते हैं क्या कुछ चल रहा है आज की न्यूज़ पेपर्स की कटिंग में।
क्योंकि जो है आप साफ साफ देखेंगे रैंड रैंडमाइजेशन से होगी शिक्षकों की पोस्टिंग, ये हेडिंग है। और यहाँ पे सबसे मेन बात है, आ, ये आज का न्यूज़ छपरा एडिशन का है, चौदह जून का है। यहाँ साफ साफ देखेंगे शिक्षक चाह रहे हैं सक्षमता परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर Home_Block में पोस्टिंग हो, यानी सबसे मेन बात है शिक्षकों को जो अपना Home_Block है वहाँ पे उनको पोस्टिंग दे, दे दी जाए उनके प्राप्तांक के अनुसार जो उनको मार्क्स में सक्षमता एग्जाम पे, ऐसी मांग की जा रही है तमाम शिक्षक संघ के द्वारा। और यहाँ तक कि एच ई ट्रांसफ़र की मांग की जा रही है या फिर उनको स्कूल चुनने का अवसर दिया जाए ताकि शिक्षक जो हो अपने घर से 10-15 किलोमीटर रेंज में नौकरी कर सके, अपने माँ बाप के साथ रह सके, अपने परिवार के साथ रह सके और किसी का घर ना बिखरे। ऐसी मांग अब लगातार उठ रही है तमाम संगठन संगठन की तरफ से। आप यहाँ साफ साफ देखेंगे जो अंकों के आधार पर Home_Block में पोस्टिंग की मांग की गई है। आगे आप देखेंगे लोकसभा चुनाव आचार संहिता खत्म होने के बाद नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी बनाने के लिए आयोजित सक्षमता परीक्षा में उत्तीर्ण शिक्षकों की Counseling एवं पोस्टिंग की प्रक्रिया जल्द शुरू होने वाली है, जिसके लिए शिक्षा विभाग ने जिलों से रिक्ति की मांग भी की है। शिक्षकों की पोस्टिंग सॉफ्टवेयर के सॉफ्टवेयर से रैंडमाइजेशन से होगी। उधर शिक्षक चाह रहे हैं कि सक्षमता परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर Home_Block में पोस्टिंग हो, यानी कि सबसे मेन है जो सक्षमता सक्षमता में अंक प्राप्त हुए हैं उसके आधार पर Home_Block में पोस्टिंग हो। शिक्षक नेता समरेंद्र बहादुर सिंह ने मुख्यमंत्री से अनुरोध किया है कि शिक्षक हित में प्रक्रिया में आंशिक संशोधन करते हुए शिक्षकों को उनकी सक्षमता परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर उनके Home_Block में पदस्थापित किया जाए। किसी भी परीक्षा में अधिक अंक प्राप्त करने वाले को बेहतर पोस्टिंग प्राप्त करने की उम्मीद होती है, परंतु रैंडमाइजेशन की प्रक्रिया से ग्रामीण क्षेत्रों में कार्यरत शिक्षकों एवं शिक्षिकाओं के लिए बेहतर अंक प्राप्त करना भी एक मुसीबत बन जाएगा जब उन्हें घर से दूसरे शहरी क्षेत्रों में पदस्थापित किया जाएगा। शिक्षक नेता ने कहा कि वर्षों से लंबित स्थानांतरण की मांग को ध्यान में रखते हुए सरकार बेहतर अंक प्राप्त करने वाले शिक्षकों को उनके प्राप्तांक के आधार पर जब जिला आवंटित कर सकते हो तो शिक्षकों को इस समस्या पर मुख्यमंत्री एवं शिक्षा मंत्री सहानुभूतिपूर्वक विचार कर प्राप्तांक के आधार पर Home_Block में पोस्टिंग कर समस्या का निदान करे, जिससे शिक्षक खुशी से विद्यालय में पठन पाठन का कार्य कर सके। इसी को लेकर उक्त सिस्टम को लागू किया जा सकता है। इस मौके पर जो है हवलदार मांझी निज़ाम, ये सभी जो नेता हैं, शिक्षक नेता हैं, उन्होंने मांग की कि जो प्राप्तांक के आधार पर जो है वो पोस्टिंग की जाए, Home_Block में पोस्टिंग दे दी जाए। बाकी और क्या अपडेट्स है आपको दिखाते हैं। शिक्षकों की Counseling की उल्टी गिनती शुरू। सक्षमता परीक्षा में पास शिक्षकों की पोस्टिंग के लिए 20 जून तक रिक्ति की मांग की गई है। ये साफ साफ आज के न्यूज़पेपर में आप देखेंगे। आप देखेंगे सक्षमता परीक्षा में उत्तीर्ण जिले के नियोजित शिक्षकों की Counseling की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। विभाग ने इसके लिए पूर्व की तैयारी शुरू कर दी है ताकि Counseling के दौरान किसी तरह की समस्या नहीं हो। सक्षमता परीक्षा में उत्तीर्ण शिक्षकों की चरणबद्ध तरीके से Counseling होगी। इसके लिए स्थापना डीपीओ सुजीत कुमार रावत ने सभी प्रारंभिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों से विषयवार स्वीकृत बल, कार्यरत बल एवं रिक्ति पदों की वर्गवार नामांकित छात्र छात्राओं के बारे में पूरा ब्यौरा सभी बीओ से मांगा है।
डीपीओ ने ब्यौरा ईमेल के साथ साथ हार्ड कॉपी डीओ कार्यालय को 20 जून तक उपलब्ध कराने को कहा है। किसी तरह की लापरवाही पर कार्रवाई की चेतावनी भी दी गई है। बता दें कि सक्षमता परीक्षा में ज़िले से लगभग चार हज़ार छः सौ छः सौ शिक्षक उत्तीर्ण किए हैं। काउंसिल बाद ये सभी विशेष शिक्षक बन जाएँगे, इन्हें बहुत सारी सुविधाएँ मिलने लगेंगी। तो सवाल था कि ये तो हमको पता ही है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़, तीन जिलों का विकल्प मांगा गया था। सभी को फॉर्म भरते वक्त उनको मार्क्स उनको जिला अलॉट भी हुआ है और जल्द जारी होगा शेड्यूल काउंसलिंग का। इसके लिए भी जो है बहुत से शिक्षक साथी जो हैं परेशान है कि जल्दी काउंसलिंग का शेड्यूल जारी किया जाए, क्योंकि आप देखेंगे शेड्यूल जारी नहीं करने से लेकर बहुत शिक्षकों में रोष है, क्योंकि आप यहाँ साफ साफ देखेंगे सक्षमता पास शिक्षकों की पोस्टिंग नहीं रोष जताया, क्योंकि Home_Block नहीं मिलने पर आंदोलन की धमकी तक भी दे दी जा रही है कि हमको Home_Block दे दी जाए पोस्टिंग में, इसकी धमकी भी दी जा रही है, क्योंकि जो सक्षमता पास उनको चाहिए बहुत जल्द उनकी पोस्टिंग की जाए, उनको Home_Block दिया जाए, उनके मार्क्स के बेस पर उनको स्कूल अलॉट किया जाए। ये तमाम बातें सरकार तक पहुंचाई जा रही हैं। ऐच्छिक ट्रांसफर की मांग भी की जा रही है। आइए आगे हम पढ़ते हैं इसमें क्या कुछ है। सक्षमता पास शिक्षकों की पोस्टिंग को लेकर अभी तक शिक्षा विभाग द्वारा स्पष्ट कुछ नहीं किया गया है। ऐसे शिक्षकों ने सोशल मीडिया के माध्यम से अपना रोष प्रकट किया है। बिहार शिक्षक मंच के आह्वान पर शिक्षकों ने हैशटैग सक्षमता टीचर पोस्टिंग हैशटैग पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि फरवरी में ही परीक्षा लेने के बाद आज तक सक्षमता परीक्षा पास शिक्षकों की पोस्टिंग क्यों नहीं की गई। टी टी एस टी उत्तीर्ण नियोजित शिक्षक संघ के प्रदेश प्रवक्ता अश्विनी पांडे और बिहार शिक्षक मंच की ओर से सौरभ कुमार ने कहा कि सरकार ने सभी शिक्षकों को राज्यकर्मी बनाने के लिए जल्दबाजी में परीक्षा ली, फिर भी शिक्षक इस परीक्षा में बैठे और पास किया और अब पास होने के बाद उनकी पोस्टिंग को लटकाना सरकार की मंशा पर सवालिया निशान खड़ा करता है। सरकार द्वारा पहले से ही शिक्षकों की योग्यता पर सवाल उठाया गया, लेकिन जब इन शिक्षकों ने परीक्षा देकर अपनी योग्यता साबित कर दी, तब राज्यकर्मी दर्जा देने के लिए महीनों से काउंसलिंग और पोस्टिंग को लटकाए रखना उचित नहीं है। वर्षों से महिला, दिव्यांग या सामान्य शिक्षकों की मांग ट्रांसफर की रही है। अब ऐसे में सरकार अविलंब शिक्षकों को राहत देते हुए उन्हें गृह ब्लॉक का चॉइस देकर उनकी पोस्टिंग जून में ही करे, अन्यथा एक बड़े आंदोलन की तरफ शिक्षक विवश होंगे। ये तमाम बातें जो हैं सोशल मीडिया के माध्यम से सरकार तक पहुंचाई गई हैं और शिक्षक काफ़ी नाराज़ हैं और यहाँ तक कि उनको लगता है कि हम लोग एग्ज़ाम बहुत जल्दी पास कर लिए और एग्ज़ाम जल्दी पास करने का हमें क्या फ़ायदा मिला, हमारी काउंसलिंग को लटका दी जा रही है। तो ऐसे में हर बार जो शिक्षक संघ है, जो हमारे सक्रिय साथी अपनी आवाज़ सरकार तक पहुँचाते रहते हैं, लेकिन कुछ भी हो सरकार को हर हाल में जल्द काउंसलिंग करनी हो, क्योंकि हम सभी को लॉस हो रहा है। अगर काउंसलिंग नहीं हुई जून के अंदर तो हमें एक इंक्रीमेंट का लॉस भी हो सकता है। दोस्तों ये सारी अपडेट्स मुझे आपको देनी थी। आपको और किस टॉपिक की वीडियो चाहिए कमेंट कीजिए, मैं उसी पे वीडियो लेके आऊँगा। फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, take care, bye bye.